दोस्तों, information collection चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूँ Digital Headend के TS के बारे में। TS क्या होता है, TS का क्या यूजेस है, SPTS क्या होता है, MPTS क्या होता है, ईच एंड एवरी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज information collection चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड दोस्तों बेल आइकन पे क्लिक जरूर करें ताकि मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, TS का मतलब होता है Transport stream. अगर आप Digital Headend में वर्क करते हैं या Digital Headend का कोई इंजीनियर है तो उसे पता होता है TS क्या होता है। TS का मतलब होता है Transport stream. इसमें एक TS में क्या होता है, TS is called collection of channel. ठीक है, चैनल्स जो होते हैं, चैनल्स को कंबाइन करके एक TS बनाया जाता है। सपोज एक TS में अगर 64 QAM चला रहे हो आप और MPEG 2 Headend है तो 4 Mbps bandwidth लेके चलते हो अगर आप, तो एक TS में 8 से 10 चैनल आप चला सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो TS में क्या होता है, अगर एक इनकोडर 8 चैनल का, तो 8 चैनल अगर आप जो पास करते हो पर्टिकुलर एक जगह मक्स पे, जो मक्सिंग होने के बाद 8 चैनल एक TS जहां पे स्टोर होता है उसे हम लोग TS कहते हैं Digital Headend के लैंग्वेज में, जिसे Transport stream कहते हैं। तो दोस्तों TS हम लोग दो तरीके से बनाते हैं, एक होता है MPTS TS, एक होता है SPTS TS। एक मल्टीकास्ट TS होता है, एक सिंगल प्रोटोकॉल TS होता है। तो सबसे पहले बात करता हूँ SPTS के बारे में। SPTS क्या होता है, इसके कैसे क्या बेनिफिट्स है, क्या लॉसेस है। दोस्तों SPTS में क्या होता है कि अगर आप एक TS में अगर 8 चैनल बना रहे हैं तो 8 डिफरेंट डिफरेंट IP आपको यूज करना होता है। तो SPTS में बेसिकली यही होता है, थोड़ा सा लेंदी हो जाता है क्योंकि मैक्सिमम नंबर ऑफ IPs हमें यूज करना होता है, जो कि हमें हर चीज याद रखना पॉसिबल नहीं हो पाता है। और SPTS थोड़ा ये है कि अगर 8 चैनल डाला है तो 8 डिफरेंट IP multicast IP डालने होते हैं, मल्टीकास्ट IP, और साथ ही साथ उसके साथ पोर्ट नंबर भी असाइन करने होते हैं। अगर वही अगर हम बात करें MPTS, जिसके मल्टीकास्ट प्रोटोकॉल ट्रांसमिशन बोलते हैं, उसमें क्या होता है कि एक मल्टीकास्ट IP पे आपका एक TS का जितना भी चैनल है सारा कॉल कर सकते हैं। मतलब एक IP पे आपके एक TS में जितने भी चैनल है सारे को कॉल कर सकते हैं, इसी को कहते हैं MPTS। और SPTS में क्या होता है, अगर आपने एक TS में 8 चैनल चलाया तो 8 डिफरेंट डिफरेंट IPs को आपको कॉल करने होंगे। और MPTS में ऐसा कुछ नहीं होता है, MPTS में सिर्फ एक IP पे सारा काम आपका हो जाता है। तो दोस्तों TS होता है उसके दो टाइप्स होते हैं। जैसे Transport stream दो टाइप का होता है, एक CBR होता है, एक VBR होता है। जिस CBR का मतलब होता है constant bit rate error and VBR का होता है वेरिएबल बिट रेट एरर। तो दोस्तों अगर आप Digital Headend में आप अगर बैंडविड्थ को मैनेज करना चाहते हैं तो जनरली हम लोग CBR format use करते हैं कि उसमें जो बैंडविड्थ हमने पर्टिकुलर चैनल को असाइन कर दिया है उसके हिसाब से अगर एक चैनल के लिए हमने 4 Mbps अगर बैंडविड्थ दे रखा है तो अगर एक TS में 8 चैनल चला रहे हैं हम लोग तो 32 Mbps हमारा डेटा कंज्यूम करता है, बैंडविड्थ कंज्यूम करता है। अगर आप VBR ये टेक्निक यूज करते हैं तो वेरिएबल बिट रेट में क्या होता है कि अगर जो कंटेंट आ रहा है उस कंटेंट की अगर क्वालिटी बहुत ज़्यादा हाई है तो वो बहुत ज़्यादा बैंडविड्थ कंज्यूम करेगा, अगर क्वालिटी लो है तो क्वालिटी के हिसाब से वो बैंडविड्थ को कंजम्पशन करता है। तो उस तरह इससे क्या लॉस क्या होता है हमारे, अगर VBR mode में है तो उससे क्या होता है कि हमारा सिग्नल और MER थोड़ा डाउन होने के चांसेस रहते हैं पर्टिकुलर हमें, क्योंकि कभी हाई हो जाता है कभी लो हो जाता है, जिससे वो जो क्वैम है अंडरस्टूड नहीं कर पाता है कि हमें कितना Mbps data आगे भेजना है, क्या सेंड करना है, कितना रिसीव करना है, ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसलिए दोस्तों जनरली हम लोग जो डिजिटल Headend में CBR ही कांस्टेंट बिट रेट एरर use करते हैं, CBR format, जिससे क्या होता है Transport stream मैनेज करने में बहुत ईजी रहता है। अगर सपोज अगर आउटर लोकेशन चलता है, अगर आप Headend से कहीं अगर 1 गिग का आपने लीज लाइन ले रखा है, उस केस में अगर आप चाहते हैं max to max channel send करना है तो उस केस में आपको VBR constant bitrate ये टेक्निक यूज करना होता है, जिससे हमें पता होता है कि एक TS में अगर हमने 4 चैनल चलाया था 32 से 35 Mbps data consume कर रहा है, उस हिसाब से हम लोग एक कैलकुलेशन क्रिएट कर सकते हैं यहाँ पे कि हम लोग कितना Mbps data consume करके कितने मैक्स टू मैक्स 1 गिग का पाइपलाइन में के हिसाब से कितने चैनल हम लोग सेंड कर सकते हैं। तो ये दोस्तों CBR VBR था, ये Transport stream के अंदर के पार्ट्स थे। तो उम्मीद है मैंने सारा कुछ आपको बता दिया। अगर फिर भी अगर कुछ लगता है आप लोग को और कोई क्यूरी है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और आप मुझसे पूछ सकते हैं कभी भी। तो thank you very much for watching my video, thanks a lot.